अजित पवार का कांग्रेस पर निशाना क्या होने वाला है महाराष्ट्र में, चलिए जानते हैं। महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी गठ संगठन में कुछ ठीक नहीं लग रहा है, जहां शरद पवार अडानी सावरकर के मुद्दे पर कांग्रेस से अलग राय रख रहे हैं, तो वहीं अजित पवार पीएम मोदी की तारीफ कर रहे हैं। अब बीजेपी ने भी एनसीपी को साथ देने का न्योता दिया है। साथ ही बीजेपी ने दावा किया है कि महाराष्ट्र में फरवरी के बाद समीकरण बदल जाएंगे। दोस्तों, महाराष्ट्र में सियासी समीकरण तेज हो रहे हैं, बदल रहे हैं। एक और एनसीपी चीफ शरद पवार ने सरकार के खिलाफ विपक्षों के मुद्दों की हवा निकाल दी है, तो वहीं उनके भतीजे अजित पवार पीएम मोदी की तारीफ करते हुए थक नहीं रहे हैं। तो वहीं सबके बीच बीजेपी नेता और महाराष्ट्र सरकार के मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने कहा है कि अगर राष्ट्रवादी राष्ट्रवाद के साथ आना चाहते हैं तो इसमें किसी को क्या समस्या हो सकती है। उधर अजित पवार ने महागठबंधन में पड़ी रही दरार के लिए कांग्रेस को जिम्मेदार ठहराया है। महाराष्ट्र में 2019 में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी और शिवसेना ने मिलकर चुनाव लड़ा था। वहीं एनसीपी कांग्रेस के साथ मिलकर मैदान में उतरी थी। बीजेपी शिवसेना गठबंधन को बहुमत मिला था, लेकिन सीएम के पद को लेकर दोनों पार्टीज में विवाद हुआ था। इसके बाद बीजेपी और शिवसेना की राह अलग हो गई। शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे ने एनसीपी के साथ मिलकर महाविकास अघाड़ी सरकार बनाई। एकनाथ शिंदे गुट की बगावत के बाद उद्धव सरकार गिर गई, लेकिन महाविकास अघाड़ी संगठन बरकरार रहा। लेकिन अब इसमें फूट पड़ती दिख रही है। तो इस पर आपकी अपनी क्या राय है, जरूर बताएं।